Honda SP 125 versus Hero Splendor Plus XTEC। पहले हम डिफरेंसेस देखेंगे, उसके बाद similarities. First of all price, यहाँ पर ज्यादा प्राइस Honda SP 125 को है, ऑलमोस्ट 6000 रुपीज। यहाँ पर डिफरेंस आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच पर। अगर देखा जाए इंजन वाइज, Honda SP पर एक 124 cc engine लगा है, वही Splendor Plus XTEC पर 97.2 cc engine लगा है। Power वाइज देखा जाए तो Honda SP 125 को ज्यादा Power है 10.7 bhp। वही अब Torque वाइज देखे तो Honda SP 125 को ज्यादा Torque भी है 10.9 न्यूटन मीटर। यहाँ पर Mileage कंपैरिजन देखे तो ज्यादा Mileage Hero Splendor Plus XTEC को है, एवरेज 80 के ऊपर मिल जाता है। वही Honda SP 125 को 50 to 60 kmpl on an average मिलेगा। अगर फ्यूल कैपेसिटी देखे तो ज्यादा फ्यूल कैपेसिटी यहां पर Honda SP 125 को है 11.2 litre. Gear box 5 speed transmission दिया गया है Honda SP 125 को, वही 4 स्पीड ट्रांसमिशन दिया गया है Hero Splendor Plus XTEC को। Top Speed यहां पर ज्यादा है Honda SP 125 के लिए 90 to 100 plus kmph आप क्लॉक कर सकते हैं। वही Hero Splendor Plus XTEC के लिए 80 to 87 plus kmph top speed रहेगा। दोस्तों यहां पर ब्रेकिंग टाइप देखें तो SP 125 पर आपको डिस्क ब्रेक मिलता है फ्रंट पर, उसके साथ साथ कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम भी दिया गया है और Splendor Plus XTEC के लिए इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। ये दोनों सिस्टम जब आप बैक ब्रेक अप्लाई करते हैं तो फ्रंट और बैक एक साथ अप्लाई होगा। अगला डिफरेंस है कर्व वेट पर, ज्यादा कर्व वेट भारी Honda SP 125 है 116 kg। अगला मेन डिफरेंस है ग्राउंड क्लियरेंस। यहां पर आप देख सकते हैं Hero Splendor Plus XTEC के लिए ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस है 165 मिलीमीटर। वही आप देखें तो सैडल हाइट, ज्यादा सीट हाइट Honda SP 125 के लिए है 790 मिलीमीटर। व्हील बेस देखें तो Honda SP 125 के लिए ज्यादा व्हील बेस भी है 1285 मिलीमीटर। अगर देखें तो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, जी हाँ, Hero Splendor Plus XTEC पर आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी यूज करके कॉल और SMS alert ले सकते हैं। ये जो फीचर Honda SP 125 पर अवेलेबल नहीं है। दोस्तों अगला डिफरेंस आप देख लीजिए हज़ार्ड लाइट। जी हाँ, ये जो feature Hero Splendor Plus XTEC पर अवेलेबल है। अब देखते हैं सिमिलैरिटीज। दोनों पर LED Headlamp दिया गया है। दोनों का जो साइड स्टैंड है अगर ना ऊपर किया तो इंजन नहीं ऑन होगा, इंजन कट ऑफ रहता है अगर आप साइड स्टैंड ऊपर नहीं करते हैं तो। अगला मेन सिमिलरिटी आप देख लीजिए, स्पीडोमीटर और ओडोमीटर है, फुल डिजिटल है दोनों पर। और यहाँ पर रियल टाइम इंडिकेटर हो, एको इंडिकेटर हो, ये सब आपको Hero Splendor Plus XTEC पर मिलेगा। तो दोस्तों ये था डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज इन दोनों के बीच पर। कैसे लगा वीडियो कमेंट्स पर लिखिएगा, अगर कुछ डाउट है तो कमेंट्स पर जरूर लिखिएगा। Thank you.